इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप क्रासूला ओवटा या इसको आम तोर पर जेट प्लांट, डेकोरेटी प्लांट, मनी प्लांट या लखी प्लांट के तोर पर जाना जाता है इसको दोसो तरह प्रजातर प्रजाति पाया जाता है और मूलता, südодhा, शदन आफ्रिकन में पाया जाता है तो इसको फैंगशू में भी कई घरों में यूज़ए यूज़ए जैन पंवावटा को आप अपने घर के गबलों में कैसे लगा सकते हैं अगर आप में बढ़ाता है यह घर में इसको बढ़ाने से घर में आपके भाई सारा धन आता है इंद। अब ना विखाई, आप यह भी अगर की भीखी,the best घ्रले की ऑगनी नरश्म प्लांट हैं और आगर आप चाहे तो इसकी आप ब्रांचेस को भी वड़ी आसानी से गंबलों में रास्प्रांट कर देंगे तो वहां पर भी ये विक्सित हो जाएगा पुचर ये देखते हैं कि गंबले में इसको किस तरीकें से लगाया जाता है और्गानिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर जरूर शेयर कीजिएगा को इस क्रासुला ओवेटा को पोर्ट में लगाने के लिए जो सोईल मिक्स आप तयार करेंगे उसमें आप इशेज ज्यान दीजिएगा क्रसुला ओवेटा एक सक्कलेंट प्लांट है इसमें पानी की मातरा भरपूर रहती है इसके आप तने में पत्ती में पूरा पानी दभार रहता है तो इसको लगाने के लिए आपको गंबले में काफी अच्छी मातरा में और गयानिक कमपोस्ट का इस्तिमाल करना पानिक करा ऑर जो मेरे सुएल मिख बनाने के लिए तो इसके तो इसमें बनाते समयें थान्यद्योय नही। क्योंकि अच्छी स्वेल मिक्स डालने से इसकी ग्रोथ अच्छी रहेगी और काफी तेजी से फिर ग्रो होगा और काफी हरा भरा भी नजर आएगा तो अब मैं इस नर्सेदी से लाए हुए प्लांट को इस गमले में शिफ्ट कर देता हूं जहां पर फर्दर इसकी ग्रोथ ह इसको लगाना बड़ा ही आसान है आप असान तरीके से गमले में रख दीजिए फिर उपर से इसमें मित्टी डाल दीजिए और मित्टी डालने के बाग पानी देदीए तो फिर इसमें सेट हो जाएगा क्योंकि इस गमले में अच्छी मात्रा में कम्पोस्ट है या इसलिए बढ़ी तैई से इसमें गोख करेगा तो मैं इस वीडियो में बता Cambridge कैसी होती है कि इसको गमले में ट्रांस्टलांट करने बाद मैंने इस पानी भी डाल दिया है और क्र्सुला ओवेटटा की गमले में आप LED से ऑगी कुछ दिन बाद मैं आपको बताऊंगा कि यह क्रसुला प्लांट या लखी प्लांट या इसको मनी प्लांट भी बोला जाता है फैंक्शुई की भाषा में यह पूरा बड़ा होने के बाद कैसा दिखाई देगा कि इस क्रासुला को इस पॉर्ट में लगा हुए तो जैसे आप देख रहे हैं कि इसकी ग्रोथ काफी अच्छी है और अब यह पौधा का भी विक्सित हो गया है और जैसे मैंने आपको पहले बताया थे कि इसके कई बेरेफिट है इसको लगाने के घर में यह अच्छा एक डे को घर में लगाने से घर में हमेशा पैसा या मनी बनी रहती है तो आप भी चाहे तो अपने घर के गंबलों में क्रासुला या मनी प्लांट को आसानी से लगा सकते हैं और कुछ दिनों बाद यह इस पॉर्ट में अच्छा फर्दर ग्रो होता रहेगा और एक हेल्दी प्ला यह ओसली आपको कैसा लगा इस वीडियो को अनि गाड्นिंग करने वाले शेयर किजियेगा साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब करने का लिंकि दिया हुआ है दिसके एक श्रम्षात्स मारण नभूये जब भी कोई नधा वीडियो इस चैन किसी और नई जानकारी के साथ तब तक आप अपने घर में गाड़निंग करते रहिए किसी और में गोजें घर आप दिताने एंग करते रहिए जानकारी किसी और उनकारी के साथ नचारी के साथ तकारी के साथ तक आप अपने एंग करते हैं